तो गाइस मैंने कुछ दिन पहले एक कूलर बनाया था, लेकिन उसका CONNECTION ही नहीं बताया और आज के वीडियो में वही CONNECTION को देखने वाले हैं। तो गाइस पहले तो पंप को पावर देने के लिए 7805 एक आईसी चाहिए और एक कैपेसिटर चाहिए जिसका वैल्यू है 1000 माइक्रोफैराड 25 वोल्ट। इस आईसी का फर्स्ट पिन में हमें 12 वोल्ट पावर देना है एंड सेकंड लेग रहेगा ग्राउंड। थर्ड पिन से हमें मिलेगा 5 वोल्ट। इस आईसी के second pin and third pin में इस कैपेसिटर को ऐड करना है और यहाँ पे डायरेक्ट 12 वोल्ट ना देके इसके सामने एक स्विच ऐड कर देंगे। Second pin and third pin से 5 वोल्ट आउटपुट लेके इस पंप में देंगे, जो हमारा कूलर को ठंडा रहेगा। और हमारा कूलर का जो फ़ैन है उसका स्पीड कंट्रोल करने के लिए हमें लेना है एक I R F Z double four N MOSFET और एक टेन के रेजिस्टेंस, एक हंड्रेड के पोटेंशियोमीटर और एक डायोड। डायोड मिनिमम टू एम्पियर का चाहिए। अब इन सब की कनेक्शंस देख लेते हैं। मॉसफेट का फर्स्ट पिन और पोटेंशियोमीटर का सेकंड पिन कनेक्ट रहेगा एक साथ और इसके बीच में टेन के रेजिस्टेंस रहेगा। मॉसफेट का सेकंड पिन और पोटेंशियोमीटर का थर्ड पिन कनेक्ट रहेगा एंड पोटेंशियोमीटर का फर्स्ट पिन को हम कर देंगे ग्राउंड। यहाँ तक CONNECTION होने के बाद हमें चाहिए एक स्लाइड स्विच जिसके मिडिल वाले पिन पे 12 वोल्ट इनपुट देंगे एंड इसके सामने एक स्विच लगा देंगे जो मेन स्विच होगा। स्विच के नीचे वाले पिन से 12 वोल्ट आउटपुट देंगे फैन को एंड फैन का सेकंड पिन तो नेगेटिव रहेगा। स्विच के ऊपर वाले पिन से मॉसफेट का सेकंड पिन पे 12 वोल्ट इनपुट देंगे। मॉसफेट का थर्ड वाले पिन से 12 वोल्ट आउटपुट निकाल के फैन के पॉजिटिव में कनेक्ट करेंगे जिसके बीच एक डायोड रहेगा। एंड ये लो आपका CONNECTION हो गया रेडी। अब इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हो। तो एक बार ध्यान से समझ लो, ये है पंप का स्विच। इसे ऑन करने के बाद इस आईसी में पावर जाएगा और पंप चालू हो जाएगा। ये है फैन का मेन स्विच और ये है सेकंड स्विच। इसे ही आप सिलेक्ट कर सकते हो कि कैसे आपको चलाना है। अगर स्विच ऊपर की तरफ रहे तो करंट इन चीज़ों से होते हुए मोटर में आएगा और अगर स्विच नीचे की तरफ रहे तो फैन में डायरेक्टली करंट आ जाएगा और हाई स्पीड में चलेगा। तो गाइस हमारा सारा CONNECTION कंप्लीट हो गया है। एक बार फिर से आप देख लो कैसा क्या है डायग्राम। अगर वीडियो में कुछ सीखने को मिला तो जल्दी से लाइक करो और इस तरीके का कंटेंट चाहिए तो जल्दी से सब्सक्राइब करो। नेक्स्ट वीडियो के लिए एक बेहतरीन प्रोजेक्ट बना रहा हूँ, अगर उसे देखना है तो इस फैमिली का मेंबर बन जाओ सिर्फ सब्सक्राइब करके। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में न्यू प्रोजेक्ट के साथ।